जी viewers, welcome back to healthy morning. ये हमारा बेस्ट फाइव का सेगमेंट है जिसमें हमारे साथ मौजूद हैं शेफ़ राहत और हम इनसे कुछ क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, रेसिपीज पूछ रहे हैं जो आप लोग कॉल करके उनसे पूछ रहे हैं वो भी पूछ रहे हैं। हमने एक तो हलीम की पेंडिंग रह गई है और साथ साथ उन्होंने हाँ रेमेडी बतानी है और वो उन्होंने आप, अपने वो पीसा हुआ वो डाला था, हाँ जलफ्रेजी में।
वो रेमेडी बतानी है। हाँ। हाँ। हाँ, वो जलफ्रेजी के बारे में। अच्छा, मैं रेमेडी बता देती हूँ, बहुत सिंपल सी है।
हम्म।
प्याज का अर्क निकालें थोड़ा सा, अबाउट अ टी स्पून, बच्चे की एज नहीं बताई इन्होंने, थोड़ा सा देना है हाफ टी स्पून, और उसमें जितना आपके पास जूस है अनियन का उतना ही आप उसमें शहद ले लें, मिक्स करें और पिला दें बच्चे को। थोड़ा सा मे बी के शार्प लगे बच्चे को, पर बच्चे की एज देख लें आप, ड्रॉप ड्रॉप करके दे दें उसको।
अच्छा, दूसरा एक, एक हाँ। अच्छा, एक चीज़ मैंने भी सुनी है कि वो बिल्कुल प्योर शहद लेकर उसमें काली मिर्च जो है वो जो आपके घर में आपने अपने सामने ग्राइंडर में पीसी होती है वो वाली काली मिर्च उसमें वो मिलाएं थोड़ी सी, उसको एक मिक्सचर बनाएं, वो बच्चे को खिला दें, खांसी के लिए बड़ा अच्छा होता है।
हाँ, प्योर शहद होना चाहिए। हाँ, अभी अभी पीसी है आपने। हाँ हाँ, बच्चे को भी बड़ों को भी खांसी में मैं आपको बताऊं, काली मिर्च जो है, जैसे आजकल अभी थ्रोट जो है वो इन्फेक्ट इन्फेक्शन पकड़ रहा है।
हाँ हाँ बिल्कुल,
अच्छा, एक्चुअली हम इन्फेक्शन का तो इलाज नहीं कर रहे हैं, वो एक्चुअली ये होता है कि म्यूकस जो है वो फॉर्म हो रहा है।
ऐसा लगता है रोजाना पकड़ता है, पकड़ पकड़ के छोड़ देता है। सिम्टम्स क्या है?
अब म्यूकस जो फॉर्म हो रहा है, ज़ाहिर है वो बलगम है, तो उसको वो निकलता नहीं, बच्चों को निकालना नहीं आता, बड़े तो जैसे तैसे खांस के निकाल लेते हैं उसको, लेकिन उसको निकालने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि मिर्च का इस्तेमाल उसमें, जैसे शहद है, शहद में आपने वही काली मिर्च पीसी और ताज़ी पीसी भी होनी चाहिए, उसको मिक्स किया।
हम्म हम्म
छोटा सा बच्चा है, बहुत छोटे को नहीं देंगे आप, बहुत छोटे को बिल्कुल नहीं, क्योंकि मिर्च की तेज़ी है, लेकिन जो बच्चा थोड़ा बर्दाश्त कर सकता है ऐसी एज में तो उसे आप दे सकते हैं, तो उसे एक बलगम निकलता है, निकलता है डेफिनेटली।
हम्म निकल आता है। अच्छा, ओ सीरियसली?
काली मिर्च तो एक्सीलेंट है इस काम के लिए, नज़ले के लिए।
अच्छा, ये ना हो कि इसके बाद आ रहा हो तो आपने और अंदर ले लिया, तो ये टिप इसलिए कि आपने निकालना है।
हाँ हाँ हाँ, निकालें, नहीं आपको वो महसूस होगा, वो खुद ब खुद निकलता है।
जब तक निकालेंगे नहीं तो सही नहीं होगा। हाँ,
अच्छा, सूप पीने से मैं आपको एक बात बताऊं, मैं आपको अभी बता रही थी ना, सूप बना रहे हैं, थोड़ा सा ऐसा सूप बनाया जैसे मैं अभी आपको बता रही थी, मैंने अपने घर में बनाया, आ, तो मेरे भाई को कोल्ड इफेक्ट हुआ हुआ था, एक्चुअली उसको नमूनिया हुआ था, तो अब वो वो बेहतर हुआ, तो उसको बहुत ज़्यादा कंजेशन है, इतना ज़्यादा था, उसने एक प्याला सूप का पिया, मुझसे कहता है कि राहत मैं बता नहीं सकता हूँ कि मैं कितना रिलीफ फील करूँ, क्योंकि निकल गया, इतना सारा निकल गया।
क्लियर होता, इतना क्लियर होता है। अच्छा। हम्म
तो मैंने sweet hot and sour soup बनाया था घर में अपने, तो सूप पी रहे हैं तो फिर सूप पिए, एक प्याले से नहीं आपको लगता है कि फ़ायदा होगा और पिए, सूप फ़ायदा देता है इसमें।
हम्म सूप फायदा देता है, यखनी भी वो बिल्कुल सब सूप नहीं नहीं, सूप तो हम लोग कॉर्नफ्लोर वगैरह डाल के गाढ़ा भी कर लेते हैं, वो खाली यखनी होती है वो भी बहुत फायदा देती है।
हाँ, यखनी सूप, हाँ, जो हमारी देसी यखनी है, हाँ हाँ, जो हाँ यखनी, दोनों चीज़ें, दोनों चीज़ें आप।
अच्छा, वो यूसुफ साहब का हलीम, <laughs> ये साहब ने जो हलीम बनाना था।
हाँ, अच्छा यूसुफ चलिए बता देती हूँ, सो सिंपल, आपने वही करना जो मैं करती हूँ हमेशा, वही गोश्त को उबालेंगे, पानी फेंकेंगे, शानदार रेसिपी होती है, ऐसे बनती है हलीम।
कैसे कैसे बताइए?
अच्छा मतलब ऐसे मैं बता रही हूँ।
ऐसे ऐसे।
<laughs> यूँ बनती है कि आपने गोश्त को उबाल लिया, उबाल के गला लिया, गला लें बिल्कुल, गल गया, उसमें हमने डाला कुछ भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद फिर आपने क्या करना, गोश्त डाला, वही सबको मालूम है, उबालते हैं पानी, एक पानी फेंकते हैं उसका, नए सिरे से उसको वॉश करते हैं, फिर उसमें पानी डालते हैं और गोश्त को गला लीजिए, बिल्कुल गला लीजिए।
खाली गोश्त डाल दिया था, खाली गोश्त उबाल,
अब आपको ब्राउन प्याज, रेशा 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 अभी नहीं करेंगे आप, गला के बोटियां रहनी चाहिए, अब बोटी से बनाएंगे, कोई मशीन नहीं चलेगी, कुछ भी नहीं चलेगा और इतनी लस्ट्रस आपकी हलीम तैयार हो जाएगी।
रेशा रेशा हो जाए ऐसा। अच्छा अच्छा, हम्म,
तो उसमें फिर आपने अब उस सामान क्या लेना है, आपको चाहिए होगा कौरमे का सारा मसाला, उसमें आपको ब्राउन प्याज चाहिए, बारीक कटी अदरक चाहिए, अदरक लहसुन चाहिए और लाल मिर्चें पिसी हुई चाहिए, धनिया चाहिए, इसमें हल्दी ना डालें, हल्दी ना डालें, ठीक है।
क्या बात है। हम्म, ओके, नहीं डाल, नहीं डाले।
और गरम मसाला डालेंगे, वो वाला गरम मसाला जिसमें इलायची भी है और जायफल जावित्री भी है, वो गरम मसाला इसमें इस्तेमाल करेंगे।
अच्छा अच्छा,
और या मेरे कौरमे की रेसिपी निकाल लें, वो कौरमा बना लें।
हम्म
मिर्चें अगर जितनी बताई हुई उसमें, उसमें तकरीबन जो मैं अब हलीम के लिए इंग्रेडिएंट आपको बता रही हूँ, उसमें तकरीबन तीन से चार खाने के चमचे और तीन से चार खाने के चमचे ही आप धनिया डालें। जो रेसिपी मुझे क्योंकि ज़ाहिर है पता है मुझे, वो वन के जी में मैंने आप लोगों को दी हुई है, तो उसी को आप आ, सब चीज़ उसकी फोर टाइम्स कर लीजिए।
हम्म हम्म हम्म
और उसके बाद फिर आप उसमें गेहूं ले लीजिए, दालें हो गई, वैसे सिर्फ गेहूं से बनाएं बहुत शानदार बनती है।
हम्म
गेहूं आपके पास कुटा हुआ है तो बहुत ही अच्छी बात है, उसे रात भर को भीगा हुआ होना चाहिए और उस भीगे हुए गेहूं को आप उबाल के रख लें, उसे भी उबालें। और वो प्रेशर कुक करना चाहें,
अगर हम इसको अगर हम इसको भिगोए ना और इतनी देर पका लें, एक ही बात नहीं होती?
नहीं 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 नहीं, अब इसमें बड़ी टेक्निकल सी बात आ जाती है, जैसे मेडिकल साइंस है बिल्कुल इस तरह फूड साइंस है, तो क्योंकि उसके ऊपर भी एक लेयर होती है जो कि हस्क है उसका ना, वो जब तक हम उसको भिगोएंगे नहीं तो वो सॉफ्ट सॉफ्ट नहीं होगा।
हाँ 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 हाँ, सॉफ्ट कैसे? हमने इतनी देर पका लिया ना उसको, वो तो ऐसे सॉफ्ट हो गई गर्म पानी में बोलते में।
नहीं, वो बहुत देर लगेगी, बहुत टाइम लगता है और फिर वो टेस्ट नहीं निकलेगा क्योंकि वो सॉफ्ट होके उसमें भी, उसमें सेलुलोस लेयर है, सेलुलोस लेयर जो है वो आ, हम भिगोते हैं तो सॉफ्ट होती है और पकाते हैं तो ब्रेक होती है।
हाँ अच्छा ठीक है।
जी, तो साइंस आ गई, साइंस है, टोटल साइंस।
हम्म, तो वो डायरेक्टली ब्रेक हो जाएगी, सॉफ्ट नहीं होंगे। हाँ।
हाँ, आ, तो इसीलिए उसको भिगोया जाता है। भिगोने के बाद आपने उसे उबाल लिया, उसमें भी आपने कुछ भी नहीं डाला। अब ये उबला हुआ गेहूं आपने डाल दिया मसालों के साथ, आपने गोश्त को भून लिया, वो पक्के हुए गोश्त को बहुत अच्छी तरह से। दही नहीं डालेंगे, सिर्फ इस बात का ख्याल रखिएगा, हलीम में दही नहीं डालेंगे, बाकी सारे मसाले वही जाएंगे जो कौरमे के हैं। और उसमें घी वगैरह इस स्टेज पे कम डालिएगा, घी या तेल, और हलीम जो गेहूं है वो साथ डाल के उसके और पकाने के लिए उसको रख दीजिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि पानी उसमें कम है, बहुत थिक है, बहुत थिक है, तो फिर आप उसमें थोड़ा गर्म पानी डालिए, गर्म पानी डालें, उसको थोड़ा पतला करें और वो कंसिस्टेंसी जो हलीम की होती है उसे थोड़ा पतला करें, क्योंकि उसमें वो पकेगा, पकने के बाद रिड्यूस होगा, तो वो ज़ाहिर है उस कंसिस्टेंसी पे आ जाएगा कि जिस पे हलीम होती है।
हम्म, गर्म पानी। हम्म
तो जब आप पानी डालेंगे तो उसी लम्हे लास्ट स्टेज पे आप डालेंगे जायफल, जावित्री, इलायची वाला गरम मसाला, उस वक्त डालेंगे।
हम्म।
बारीक कटी अदरक डालें, बस अब दम पे छोड़ दें, चला के दम पे छोड़ दें, दम पे पड़ी रहे फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स तक। और उसके बाद फिर आप उसको जब आप निकालेंगे, सर्व करेंगे, तो फिर आप बघार तैयार करेंगे। उस बघार में आप सिर्फ और सिर्फ ब्राउन की भी प्याज डालेंगे, वो निकालने प्याज, ऊपर से आप तेल डालें, प्याज अलहदा रखिए, आपने लेमन है, हरी मिर्चें हैं, हरा धनिया, पुदीना, अदरक बारीक कटी, ये सारे अकम्पनीमेंट्स हैं उसके, तो वो साथ में दीजिए।
हम्म। हाँ, और वो जब तक इसके साथ वो सूखी प्याज ना हो ना, फ्राई हुई हुई ड्राई सूखी प्याज, तब तक वो ना हो ना, मज़ा नहीं आता हलीम का।
एक्सीलेंट। वो ढेरों ढेर करके रखें आप।
ढेरों ढेर लीमू काट के और वो ढेरों ढेर रखे हैं, बाकी सब खैर है।
हाँ, बहुत सारी होती है। हाँ बिल्कुल, बाकी सब खैर है, बहुत लजीज होती है।
अच्छा, मैं सिर्फ तीन चीज़ें इसमें डालती हूँ, वो वो सूखी प्याज, वो बिल्कुल कटा हुआ जो धनिया होता है वो, और लीमू एक ऊपर से।
हाँ हाँ, लेमन, हाँ।
ओ हा हा, क्या बात है, जी चाह रहा है अभी खा लूँ।
<laughs>
<laughs> अच्छा, ये तो हो गई बड़ी सिंपल सिंपल।
हाँ, जलफ्रेजी थी उनकी ना।
हाँ उनका, हाँ जी, उनका भी तो सवाल था।
हाँ, जलफ्रेजी की रेसिपी मैं आपको क्या बताऊँ, उसे प्याज को ना आपने जो उबाला है ना, उबाल के उसका पानी फेंकेंगे और उसको ब्लेंडर में पीस लें और हमारी कोई बात ही नहीं हो पाएगी।
हमारे से बात ही नहीं हो पा रही थी, लेकिन चलिए आप उनको बता दें, फिर हम लोग जल्दी से बात करते हैं।
हाँ ठीक है, बाकी आप हल्दी है, अगर पाकिस्तानी स्टाइल में जलफ्रेजी एक्चुअली पाकिस्तानी स्टाइल में ही बनाई जाती है। जलफ्रेजी का ताल्लुक एक्चुअली चाइना से है ही नहीं, है ही नहीं।
है ही नहीं। हाँ नहीं नहीं, jalfrezi is not Chinese, it's not Chinese.
<laughs> It's not Chinese. तो ये जहाँ की है ये तो फिर कभी प्रोग्राम में इंशाल्लाह बताऊंगी, रिवील करूंगी। ये अभी तक पाकिस्तान में किसी ने नहीं बताया <laughs> कि जलफ्रेजी बिलोंग्स फ्रॉम वेयर।
ये रिवील हम इनसे यहाँ क्यों नहीं कराए, <laughs> यही रिवील कर दे।
हाँ <laughs> क्योंकि यहाँ कुकिंग नहीं हो रही ना, यहाँ कुकिंग नहीं हो रही, जब कुकिंग में ऐसी बातें होती हैं।
यहाँ कुकिंग नहीं हो रही।
हाँ हाँ, तो आपने वो पहले उस प्याज को, वो पकी हुई है, उसे आपको वैसे नहीं भूनना, उसका कलर कभी भी ब्राउन नहीं होगा, ये भी आपको बता दूं, क्योंकि वो पक गई है।
हाँ ये भी तो है, यहाँ कुकिंग नहीं हो रही। सही। हम्म
अब अब उसे मॉइस्चर है, मॉइस्चर के साथ प्याज कभी भी ब्राउन नहीं होगी।
हम्म।
तो बस आपने उसको तेल में डाल के थोड़ा फ्राई करना है, फिर अपने अदरक लहसुन भी साथ ही उसके डाल दें, हल्दी डालें, थोड़ी सी मिर्चें डालें और उसके बाद उसे भून लीजिए। अब भूनने के बाद जैसे मैंने चिकन बताया होगा तो उसमें चिकन ऐड कर दीजिए, कुछ वेजिटेबल्स, वेजिटेबल जलफ्रेजी भी मैंने बताई है, फिर वो डालें और बाकी इंग्रेडिएंट उसमें देखिए।
वेजिटेबल जलफ्रेजी तो मंचूरियन साइड पे नहीं चली जाती?
नहीं नहीं।
नहीं जाती, नहीं जाती।
<laughs>
<laughs> अच्छा चले ठीक है जी, ये तो हो गई बहुत सारी रेसिपीज, ये तो बहुत सारे।
आओ चलो कुछ और बात करें। <laughs> हाँ।
पता है क्या हुआ, अभी मैं ये चाय का सिप ले रही थी तो मेरे जहन में एक ख्याल आया, कुछ लोग, दो लोगों को आप एक ही किचन में भेज दें और उसके बाद आप उनसे कहें कि चाय बना दो, मतलब चाय क्या, कितनी, कितना टाइम लगता है।
हम्म हम्म हाँ। हाँ, कोई भी चीज, कोई भी चीज आप कहें उनसे दो, हाँ सिर्फ, हाँ दो डिफरेंट मिलेंगे।
हाँ, तो दो डिफरेंट टेस्ट मिलेंगे आपको। चाय अच्छी जो चाय होती है, मतलब आपका मेहमान भी खुश हो जाए, आपका दिल पी के भी खुश हो जाए, वो कैसे बनती है?
हाँ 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 बिल्कुल, वो दिल से बनती है।
<laughs> वो दिल से बनती है।
<laughs>
ये एक शेफ हमें बता रहे हैं, लेकिन सीरियसली पत्ती उबलते हुए पानी में कब डालनी चाहिए? कुछ लोगों को मैंने देखा है कि पानी चढ़ाया और साथ ही इसमें पत्ती भी डाल दी, बंद करके वो बस एक साथ बन जाएगी, जाके उतार लेंगे।
हाँ हाँ। अब वो भी चाय अच्छी होती है।
ऐसी भी चाय होती है। और एक चाय ऐसी होती है कि लोग पानी उबलने का वेट करते हैं, फिर वो सीटी बजाएगा तो फिर वो इसके अंदर डालेंगे, फिर आँच हल्की करके उसको पकाए।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
कैसे अच्छी चाय कैसे बनती
अच्छा देखो एक्चुअली जो चाय बनाने का जो रियल तरीका है वो तो ये है, पानी आपने जो बॉईल करने के लिए रखा हुआ है उसको बॉईल होना चाहिए कॉन्स्टेंटली, एक से दो मिनट उसको बॉईल करें आप, बॉईल करना चाहिए।
है ना, उससे करना चाहिए।
मैं आपको एक चीज़ और बताती हूँ, पानी जब हम बॉईल करते हैं तो आप देखते हो ना उसके ऊपर झाग आते हैं और झाग साइड में होते हैं, वो एक्चुअली पानी का भारीपन है।
हम्म।
पानी में होता है ना हल्का पानी भारी पानी होता है ना, वो पानी का सॉल्ट्स हैं, सॉल्ट्स हैं, तो वो अब आते हैं, आप देखते हैं ना बर्तन साइड से वाइट हो जाता है, तो वो उसके सॉल्ट्स होते हैं जो चाय के टेस्ट को ख़राब करते हैं।
हाँ हाँ हाँ, सॉल्ट्स हैं वो उसकी। हम्म, जो साइड पे चिपक भी जाती है।
तो आप उसको बॉयल होने दें, अब वो झाग आ जाते हैं ना तो ज़रा सा उसे पक जाने दें, फिर हो सके तो हटा दें उन झागों को। अब आपने वन कप में आपने वन टीस्पून, अगर आप दूध वाली बना रहे हैं तो दूध वाली बनानी है और चाय की क्वालिटी अच्छी है तो फिर वन कप वन टीस्पून, ये इसका रेशो है।
हम्म, ठीक है।
और आप इसमें डालें और साथ ही थोड़ी सी शुगर डालें, शुगर से उसका कलर निकल के आता है।
हम्म, लेकिन डायबिटीज वाले लोग क्या करेंगे?
हाँ, डायबिटीज़ वाले फिर बेरंग चाय पिए।
<laughs> ये भी है। हाँ सही।
अच्छा, तो उसमें आपने ज़रा सी, इतनी सी तो डालनी होती है, नहीं चुटकी से ज़रा बड़ी, हाँ तो मोटी चुटकी ले लें, वो डाल दें आप।
हम्म, हम्म। चुटकी, चुटकी से थोड़ा बड़ी चुटकी।
और चाय को उसमें चली गई पत्ती डाल दी हमने, चीनी डाल दी, लेडल लेके ना थोड़ा उसको उछालें, जैसे हम कश्मीरी चाय को नहीं करते, हाँ वैसे थोड़ा सा कर लें, आठ दस मरतबा ऐसे कर लें, हाँ इतनी देर में वो पक रही है।
हाँ हाँ, ताकि वो कलर उसका अच्छे से निकले। हाँ,
अब आपने जब आठ से दस मरतबा इस तरह से कर लिया, उछा लिया आपने चाय, अब आप उसको कवर कर दें, चूल्हा बंद कर दें,
कवर करके दम कर, दम कर लें।
दम दम, ठीक है ना, नहीं होगी।
हाँ, ठंडी हो जाएगी। अच्छा नहीं।
अच्छा मैं तो बड़ा वो करती हूँ, कभी कभी मेरा बड़ा मूड होता है ना, मैं आज जनाब रिलैक्स करूँगी और मैं चाय ऐसे पीऊँगी, तो मैं क्या करती हूँ, या तो मैं माइक्रोवेव में सारे बर्तनों में जिनमें मैंने निकालनी है उसमें मैं, जैसे मग्स हैं या कप हैं, उनमें निका उनमें पानी डाल देती हूँ माइक्रोवेव में, उस पानी को मैं रख देती हूँ मग्स को, वो गर्म हो जाते हैं पानी के साथ, अब बड़े गर्म।
हम्म हम्म, ये भी है सही,
अब जब मैं चाय डालूंगी तो उसका टेम्परेचर वही रहेगा जो वो चूल्हे पर है, तो फिर उसके बाद मैं उसमें चाय निकाल दूँगी।
ये भी है। हम्म, एंड ये देखिए आज हमने चाय की रेसिपी भी डिस्कस की, क्या बात है भाई, Health tv की तो बात है, चाय की रेसिपी डिस्कस हुई है। अब क्या करें, टाइम बिल्कुल ख़त्म हो गया जी आज।
हो गया, चलो।
हाँ, हम ले हम रेसिपी डिस्कस करते रहे चाय टाइम।
मेरे बारे में कहा था कि और फिर रह गया।
चलिए जी, हम इनको फिर बुला लेंगे जी, कोई मसला नहीं है, फिर भी बुला लेंगे। यहाँ पे मैं कल का जो हमारा पोल था वो उसका जवाब बताती चलूँ।
हाँ हाँ,
कल का हमारा पोल था कि अगर काली बिल्ली रास्ता काट जाए तो कुछ होता है कि नहीं होता? आप बताइए, कुछ होता है कि नहीं?
कुछ भी नहीं होता, तुम साइड से निकल जाओ, उसको साइड से निकलने दो।
कुछ <laughs> उसको भी निकलने तो, तो वेरी गुड,
भाई देखो बिल्ली के लिए पाबंदी तो नहीं ना कि वो रोड क्रॉस ना करे, उसका भी हक है रोड क्रॉस करने का, तो उसे भी करने दें, आप भी कर लें।
सही, ये ये भी सही। अच्छा, आज का जो पोल का सवाल है इसका जवाब हम आपको कल देंगे। आप हमें ईमेल कर सकते हैं healthy morning at health dash T V dot T V. आप हमें एस एम एस कर सकते हैं एच एम लिख के आप स्पेस देंगे, मैसेज टाइप करेंगे and send it to double eight double eight. Facebook पे जो हमारा पेज है W W W dot Facebook dot com slash L T V dot T V, इसको जाके लाइक कीजिए और यहाँ पे आप वॉल पे भी हमसे कम्युनिकेट कर सकते हैं। और यहाँ मुझे शेफ़ राहत को थैंक यू करना पड़ेगा, बहुत बहुत शुक्रिया आपके आने का और इतनी मज़े मज़े की स्पेशली लास्ट रेसिपी बताने का, बहुत दिल खुश हो गया जी।
बहुत शुक्रिया।
हम इनको बुलाते रहेंगे, आप परेशान ना हो, हमें बुलाते रहेंगे हम इनको। और कल हम फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। आप Health tv देखते रहिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।